हेलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के जॉब बेकेंसी निकल करके आई है वो टाटा मोटर्स कंपनी से जॉब बेकेंसी निकल करके आई है जी हाँ दोस्तों टाटा मोटर्स कंपनी में सीधी भरती निगली है अगर दोस्तों आप भ तो तीन सो चबालिस पुष्टों पर भरती होनी है शैली की बात करें तो शैली आपको 35,000 रुपै पृरती मन तग आपको सैली मिल सकती है, ना कोई एक्जाम होगा और ना कोई किसी तरह की कोई निकल करके आई है ऐसे करें आप एदन बो भी मैं step by step आपको इस वीडियो में दूंगा आप इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहें Tata Motors requirement 2022 की जॉब निकल करके इसकी detail और information की नाम की बात करें तो company का नाम है Tata Motors और apply mode की बात करें तो online mode है जिया दूस्तों आप online अपने mobile phone से ही इस company में apply कर सकते है बो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको apply करना है या चाहें तो आप जो है Tata Motors के official carrier के page पर जाकर भी सीधे आप apply कर सकते है name और post की बात करें location and department की बात करें तो यहाँ पर engineer की post है deputy manager की post है CA engineer की है दोस्तों automation की है यहाँ पर दोस्तों और information technology की है project manager की है IT application developer की है यहाँ बहुत सारी quality बगएरा one की है engineer senior engineer student helper बगएरा इनकी सब की आप पोश्टे निकल करके आई है आप यहाँ पर manufacturing जो माल बनता है उ mold fitting की आई है दोस्तों यहाँ पर HP DC की है CNC machine जो चलाना जानता हूँ उसके लिए यहाँ पर लिकल करके है CNC supervisor बगएरा है यहाँ पर दोस्तों injection mode है यहाँ पर प्रेस डीस है यहाँ पर fitting बगएरा का है अब बहुत सारे यहाँ पर जो है दोस्तों लिकल करके आई पोश्ट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं आप दोस्तों बहुत सारी पोश्टों पर रिजायन बगएरा की manager की supervisor की for man की supply chain की manufacturing की इन सब की यहाँ पर दोस्तों जॉब निकल करके आई है who can apply यानी की इस job के लिए कौन कौन apply कर सकता है तो अर्फ यहाँ पर बात करें male और female की तो male और female दोनोग इस जॉब के लिए अपलाई कर सकते है टाटा मोटर्स जॉब वेकंसी 2022 के लिए क्या एज लिमिट रखे गई है तो दोस्तों यहाँ पर मिनियमम जो एज रखे गई है वो 18 वर्स रखे गई यानि कि आपकी कम से कम जो उमर है वो 18 वर्स होनी जरूर है तभी आपको जॉब है लेकिन 18 वर्स से कम है तो आप यहाँ पर अपलाई नहीं कर सकते हैं मेक्समेज के बात करें तो मेक्समेज यहाँ पर मैंशन नहीं कही गई है कंपनी के रेगूलेशन के अकॉर्डिंग क्या छूट यहाँ पर मिल सकती है तो यह आप ओवीसी कंडूडिएट के लिए के लिए पर दुस्तों पाश की छूट मिल सकती है और पी डब्लु कडिएट के लिए आप दस यह की छूट मिल सकती है टाटा मोटरस ओपनिंग 2022 के लिए एजूकेशन और क्वालीफिकीशन क्या क्या जरूरत है अगर आप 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 आइटी आई पास हैं त्वैल्थ पास है डिप्लोमा है गरेजुशन है बीटेक है एमटेक है बीए है अगर कुछ भी है आपके बाद डिगरी है डिप्लोमा है तो आप इस जॉब के लिए अपलाई कर सकते हैं अब कैसी आपको एपलाई करना है वो भी सुन लिजे दोस्तों या तो आप डारेक्ट टाटा मोटरस के अपलाई कर सकते हैं या मैं इस वीडियो के डिस्करप्शन में आपको सीधर लिंक दे दूँगा तो आप बहाँ पर डारा क्लिक करकर के भी इस जो पोश्ट के लिए आप अपलाई कर सकते हैं दोस्तों द्यान रखे कि कहीं भी किसी भी तरह का कोई पैसा नहीं जाएगा दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद दोस्तों चैहिन मिलते हैं अगले वीडियो में